अज़िए इस बुड़ ओर निश्ट्रेंट्स और वेट्थ प्लास आज हम अपने बुक के हैं चेप्टर नाइन नमबर नाइन को श्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका टैडल है अलजेबरिक अक्स्प्रेशन्स इस बियाए और आपके लिए तैटल हो सकता नया हो और आपने पिछली किलास भी इसक के बारे में इशुड़ी की हो। प्रियास करूंगा सबसे पहला जो वर्ड आ रहा है अलजेब्रिक इसी को लेते हैं तो अलजेब्रिक एक वर्ड होता है अलजेब्रा क्या होता है एक ब्रांच और मैथेमेटिक्स यानि कि जैसे ट्री होता है उसी प्रकार से ट्री के लाइगी है जिसके ब्रांच ओतीत है उनमें से अलजेब्रा इक ब्रांच है इसके लबवन एससे अलजेब्रा में सबसे पहले हम कैसे संभेंगे कि यह निया कुछ है इसके लिए कुछ وर्ड्स को पार और किंद निया कि बिन इसकी है बेरियेबल कॉंस्टेंट क्या होता है बेरियबल के daha हम न दिद्द पुणेंट में से बनाएं समर्त वेरियृ का मतलब होता है बिन बिल या वल्हाग न समर्त अर्थार्थ तो बिन-बिन लेने में समर्थ हो, बिन-बिन क्या लेने में समर्थ हो, ठीक है, यह वेरियबल कें टेक एनी रियल वेल्यू, कोई भी वाश्टिक वेल्यू ले सकता है, रियल वेल्यू का मतलब 1, 2, 3, 4, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, 1, 2, कोई भी रियल वेल्यू ले सकता है, तो यह आपके लिए वेरियबल के एक डेखनेशन हो गई, तो आप इसको राइट करना, लेंड करना, यह में से यादर के वेरियबल क्या होता है, ठीक है, वेरियबल आप डिनोटेड बाई, एक्स, है, तो वेरियबल की सकल कैसी होती है, दिखते हैं, तो आप रोग, जब भी आपके सामने, ऐसे वाड़ दिखें, अल्फाबेट के लेटर, उनमें से आप समझे लेना, कि यह वेरियबल है, इनमें से आलांगी कुछ, वेरियबल नहीं होता है, लेकिन उस्पसल कंडिशन द कोई भी वेल्यू लेसकता है, फिक्स वेल्यू होती है, जिए 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, 0, यह फिक्स वेल्यू है, तो इनको हम कॉंस्टेंट बोलेंगे, अल्जेब्रा में, हमरे पास में, जब भी यह नम्मर्स आए, अकेले आए, इनके साथ में कुछ भी नहीं आना ची है, आक ओप्रेशन्स, इन मेच्स, मेटावाटिक्स वेल्ड़ाओ, चार ओप्रेशन हैं, ओप्रेशन का मतलब आप समझ सकते हो, जैसे, हिंदी में किरिया होती है, और इंग्लीश में वरब होती है, तो पुरा सेंटेंस, पुरी इंग्लीश वरब चलती हैं, उसी प्रकार से मेट इसलवाटिक्स में भी चार ओप्रेशन प्रमु का इसके अलावा भी है, लेकिन मेन ओप्रेशन यह है, हिंदी मिल को बोलते है, जोडवा की गुणा भाग, ठीक है, इस्टॉड़न्स, एडिशन, सब्ट्रेक्शन, मुल्टिप्लाइवर, डिवाइड, यह चार शिंबल द फार गह क्या पास अगला जोगली बनेगा इन तीनों को मिला दिया जाए, तो मैं पास बनेगा आल्जेबरीक अक्स प्रेशं, इस्ट इस इससलड लेकिन मेरे पास आता है, अल्जेबरीक अक्सप्रेशन, तो उन तीनों का जो combination होता है वो अलजेबरी expression कहलाता है जैसे examples के बात करें यह students में एक 2-1 constant ले लिया है और एक्स variable है इन दोनों के बीच में यह multiply का sign आ गया तो इस condition में इसको यह होता है two x यह multiply का sign ने लगाने पर multiply का sign ही समझाता है तो यह two x क्या हो गया यह तुक्स मर्हें पास एक अल्जेबरी अक्स्प्रेशन हो गया students ऐसे जिसे मैंने वाइब लिया है ठीक है plus यह और ले लिया और तू यह यह वेरियबल नहीं यह ऑ और फों और अगया यह वी अलजेब्रिक एक्स्प्रेशन इसमें वाइए हमारे पास वेरिएबल है और फों को णनों ऑंस थे हो Om अल्जेबरिक अक्सप्रेशन हो गया है इस प्रकार स्थिद्ट तेन्नों की कोंबिनेशन से जो बनता है उसे हम अल्जेब्रिक अक्सप्रेशन कहते हैं है अग्वारे पास वह आता ट्रम्प ठीक आपको पता वॉना चीज प्रम क्या चीज होती है कि इसकी डैफिनेशन देखिए प्रम्स और एड़ेड़ फोर्म अक्स्प्रेश्च और अलजेब्रिक अक्सप्रेशन को नॉर्मल हम अक्सप्रेशन ही बोलेंगे जबकभी याक्सप्रेशन की बात हो तो श्जाट्स आपको केच समझेना कि अलजेब्रिक के बारे में बात ओर है तो अक्स्प्रेशन को बनाने के लिए प्रम को 8 किया जाता है क्या किया वाइब तो यह उगार्ट में एक्ट चीज नहीं चोड रहे एडिसन शाया है नहीं नहीं तो बिटीव धॉट पियली कि ने नीकोटीव धूद रहे हैं तो उस कंडिशन में यह एकर मैं इक इसमें रहा बने एक − को अलग अलग ट्रम समझ लो नहीं टुवक्स एक ही ट्रम है प्रडक्ट के रूप में कितने भी आपके पास क्यों आजाए वह एक ही ट्रम माना जाएगा हां प्लस का और प्रेशन आजाए तब वह बारों माना जाएगा इसी प्रकाश देखिया आधास यहां इसी आधेकर धार किये यह यह यहां पर माइनस फोर माइनस फोर उसमें गिलेंगि आ है तो प्लस माइनस यह इस प्रकाशा आइस ऐसे प्लस माइनस माह Allah करके अक्षिक 158 फोर और यह भी दो ट्रम है तब आपको अलग-अलग काउंट करने है अदरवाइस एक ट्रम होगा जैसा कि इसमें लेकिए 3XY में इसमें ना तो एडिस्टर का साइन है ना ही सब्सक्राइक्षा का साइन है इसमें बाड़ पास मल्टिप्लाइब का साइन है ये त्री इन्टु आक्स यह इसमें परकार से तो यह सिंगल्ट रगए है तो समुझ गया होंगे पद 2018 में पद बोलते हैं इसमें दो पदय सु धो कर देख़्ांध면 आदे और पास यह About आइस यह AONY-3, यह सुधाइब तीन पद हो गई जयत थ्री ट्रम कहलाते हैं तो आप समझ गया होगे फ्रम क्या होता है तो याड़ सब्सक्राइब किया जाता है चाए प्लस का हो जाए मैनस का हो एड़ क्या जाता है उसको ल्व मैं बोलते हैं से नेक्स भाता फेक्टर्स से चाँ चैज होती है स्टेंब इस और भी फॉर्म एज प्रोड़क्ट अविक्टर्स यह नजी प्रॉम होते हैं प्रॉम किसे बनते हैं प्रॉड़क्ट भप थेक्टर्स से आपके पास दो चीज़िए एक वेरियेबल ले लो और एक आप अब ठीक है इस्तेट्स यह आक्स और यह तू और इन दोनों का अगर प्रोड़क्त कर दे तो उसके असे माला पास बन्दॉफ अक्स तू निया आने गा पहले निम्य्मिरिकल वेरियोग के अपैस क्यों हूं गया है तरल हो गया है अप्स क्या हो गया है लिए पर क्या इसी प्रकास से आगे देख आ यह तो इसको मुंटिप्लाइक गर दिया 1 upon 2 से, तो students y के upon में 1 है, इस प्रकाश हमारे के पास ये पॉन 2, ये भी एक ट्रम है, तो ये ट्रम किसे मिलकर के बना है, 1 upon 2 और y से, इन दोनों के product के रूप में ये बना है, इसी प्रकाश है अक्स अपॉन 4 है, x square upon 3 है 4 x square y है इसमें हमारे पास यह देखिए 4 into x square into y यह तो variable है यह variable के अलाव यह constant है यह product के रूब में है तो यह तियनों factor कहलाते है 4 x into y यह factor कहलाते है तो यह factor समझ गया होंगे आपके factor का मतरब होता है गुडन खंड अब गुणा के रूब में जो खंड होते है जिसे वाली दस है दस को अपन 2 into 5 लिखते है तो यह factor हो गए 2 and 5 are the factors of 10 ठीक इसके इसके अलावा आप देख सकते हो कि 10 किसके से divisible है 1 से भी है 2 से भी है 5 से भी है और 10 से भी है इसके फेक्टर कहलाते है वो प्राइम प्रेक्टर तो और 5 और यह factors की बात करें तो यह 10 किसके से divisible है जैसे बताइए 6 किसके सिफ डियूजिबल है 1 से भी है 2 से भी है 3 से भी है और 6 से भी है तो यह इसके फेक्टर कहलाते है इसी प्रकास है हमारे पास यह हमारे पास A आर पर यह से भी होता है इसके फेक्टर होगे इसके प्रोडक्ट के करें तो यह आता है ठीक हा और यह पूरा का पूरा का बनता है single लास्ट नाता है कोपिसैंट क्या होता है कोफिसेट कोफिसेंट है उतंट है यह पाप होता है यह वेरियबल और कॉंस्टेंट की बनता है मेयर हो गोंस्टेंट पर अगर पर multiply कर दें उनका product find करने तो हमारे पास ट्रम बन जाता है तो उसमें जिनको multiply किया वेरियबस को अपन numerical value से multiply करता है तो उनमें वह numerical value है वह coefficient कहलाती है numerical factor of a trump में ट्रम के factor करने पर देशी यह तरम था इसके factor किये इस factor में जो numerical value थी वह क्या कहलाती है coefficient कहलाता है ठीक है जैसे minus 5 x square है इसमें minus 5 x into x यह है तो यह numerical value है minus 5 इसका coefficient होगा इसमें 2 coefficient होगा इस प्रकाश से आप लोग यह समझ गया होगे कि coefficient क्या होता है इन definitions का अब लड़ को रोगे तब जागर के mind में set होगे next सलते हम next हम study करते हैं types of algebraic expressions कि जो algebraic expression होते हैं कि कितने types के होते हैं तो on the basis of trumps on the basis of trumps अगर हम इनकी types की बात करें तो वो कर रहा है on the basis of trumps देखें ट्रम्स वर्ड बार बार यू जा रहा है तो आपको इस ट्रम्स वर्ड को मैंने एक अक्स्प्रेंट किया था और अब भी आगर समझ में नहीं तो और समझ लेना तो तो टाइप्स में सबसे पहला था मोनोमियल ठीक है अक्स्प्रेशन having one term is called a monomial अर्थार ऐसा ठीक हमाए था चुक्रेशन ठीनों का कॉंबिनेशन जिसमें एक ट्रम एक लिए किburst अब इसकंव हो पार को घृडिन अब तो देखिए यह वाला maunomial है क्योंकि a deep down भाइब फोर एंटव कॉल्स यह इंटव तीन फेक्टर बनकर करके इनका प्रोड़क्ट एक प्रम बनाया है ऐसे थ्री इंटू आक्सें टू यह भी एक है ऐसे यह आता माइनस स्यावन इंटू जेड़ देखिए माइनस स्यावन न्यूमेरिकल वेलियो है और जेड़ है आप यह मत समझे ना कि मैनस आ गया तो इसमें बनें यह तो इससे पहले कुछ भी नहीं है हाँ इसके पहले अगर आपके पास कुछ होता जीसी 3 तब यह दो ट्रम हो जाते लेकिन माइनस से पहले कुछ नहीं बाद में इंटू में जाना जाएगा ऐसे यह भी सिंगल ट्रम है यह वी अकेला है नहीं है और यहांपर कि यहां पर देखिए आज दो है और बीछ में किसका जाएन है तो ट्रम्स किये जाते हैं क्या बनाने के लिए अक्सपिरस रहा है तो यहां पर दो ट्रम्स कट्राक्स रॉख र्म यहां पर देखिए अगर फोरल की बात करें तो फोरल सिंगल्डराम है इसकी तरह और 5M 1 सिंगल ट्रम है दोनों को एडीशन करके यह हमने बाइनोमिल बना दिया है ऐसे यह सिंगल ट्रम है फौर अनुदर शिंगल ट्रम है दोनों को प्लृस का इस तो प्लस का साइन में या माइनस का साइन आए उस कंडिशन में उनको डबल काउंट करना है ऐसे यहाँ पर भी है डबल टॉम्स इसलिए इसको बैनोमिल और एंग इस्वट नेक्स आपाता है ट्राइव लूमिल नामसे को दल रहा है इसमें तीन प्रम होंगे कितने रम इसमें एक जो इस इन सब को भी हम पॉलीनोमिय बोलेंगे तो यह सभी पॉलीनोमिय होते हैं जिनमें एक या एक से अधिक पॉलीनोमिय हो ठीक है जैसे आपन स्कॉर्यों पढ़ते हैं तो जब स्कूल की गेट से एंट्रि लेते हैं तो संब सभी स्टुडेंट्स होते हैं आप सभी स्टुडेंट्स होते हों लगी तब अलग लग पर ट्राइब अलग बढ़ जाते हूं उसी प्रकार से यह सभी है लेकिसिंगल टरंसे अधिक ऊपॉल नोबिलं अधिक वाले को क्या है ?। तीन से कम वाले को बोल सकते हैं, एक वाले को बोल सकते हैं, दो वाले को बोल सकते हैं, एक वाले को एक ट्रम वाले को मोनोमिल बोल दो, चाहिए पोलिनोमिल बोल दो, दो ट्रम वाले को मोनोमिल नहीं बोल सकते हैं, तीन ट्रम वाले को बाइनोमिल नहीं बोल सकते हैं, इस प अगया को अजबेरिक एक्सप्रेशन थी तो यह हमारी पास आता है अब हम नेट्स्ट हमारी पास आते हैं लाइक और अलाइक ट्र लाइक हुरे इस्ट लाइक और अनलाइक ट्रम्प से चलने से पहले हम कुछ क्योस्स के बारें देखते हैं क्योस्ट यह है कुछ हमारे को आलजेबरी एक्स्प्रेशन गिवन है इनको क्लासिफाई करना है क्लासिफाईग ओम्नलाइक बातना आपको यह किस काटेगरी में आता है यह कैसे आता है अभी मैंने चार प्रकार के बताए टें मोनोम्मियल बाइनोम्मियल ट्रीनोमियल और पोनोमियल इनमेशे बताईये यह पहला हमारा आलजेबरी का एक्स्प्रेशन अखिस ह creepstars बताई इसमें कितने ट्रम है, कितने ट्रम है, दो ट्रम नजर आ रहे हैं, वान और टू, तो यह है बाइनोमियल, बाइनोमियल, ओके इसमें कितने ट्रम नजर आ रहे हैं, तो यह हो गया, ट्राइनोमियल, इसमें कितने ट्रम से नजर आ रहे हैं, इसमें तीन आ रहे हैं, यह इत्रै वह्ए ट्राइन्ए नॉमियल पेश्च्ट लेट्स अगले वालेव कितने ट्रम नजिरा रा रहें आपको दो त्रम है यह 4 कि ठीक है यह दोनों प्रोडक्ट के रूम में है इन दोनों के बीच बैंगे चारे न तो एक ट्रम है इन दोनों के बेचे मुल्टिप्लाइब एक ट्रम यह है तो यह मारे पास बाइनोमियल है कि बाइनोमियल है और यह अक्यला ट्रम है यह हो गया मोनोमियल तो पर्स्ट टाइब एक इसी प्रकास आता है कुछ अलजेबरिक एक्सप्रेशन गिवन होंगे और उनको फ्लासिफाइब करना होगा आपको कि मोनोमियल है ट्राइनोमियल है यह बाइनोमियल है ठीक है डर्स सेकंड टाइब आपको एक्जांपल पूचेबा थ्री बाइनोम इस विद्विद ओन्ली अक्स एज वेरियबल अक्सक्रों में वेरियबल होना चीए ठीक है उसके पावर कुछ भी लेला आप और बाइनोमियल हो ने दो ट्रम होना चीए तो देखो हो स्टेंट्स आक्स प्लस फोड एक तो यह हो गया एक्जांपल आक्स माइनस त्री यह ह हो गया है अक्सिस्वायर प्लस सेवल अपॉन और यह हो गया है यह तीन बाइनोमियल के एक्जाम्पल हमने बता दिये यह पावर कुछ भी हो सकती है यह दो होनी चीए ठीक है नेक्स्ट है थ्री बाइनोमियल वित और अक्सल्ड वाई अब की बार दो वेरियाबल लें अक्सिस्वायर प्लस वाई यह हो गया नेक्स्ट हो गया हमारे पास अक्स माइनस थ्री वाई यह लो इस प्रकासे यह तीन हमने बाइनोमियल के एक्जाम्पल दे दिये जहां पर हमारे पास दो वेरियाबल यूज किया है हमने अक्स और वाई अब आता थ्री मोनोमियल मोन में तो पलस और माइनस का साय नहीं ले सकता एक सवर वाई की बीच में कर प्रोडक्ट के रूमें तो देखे इसके एक्जाम्पल हम यहां देख लेते हैं कि यह 3x y एक मोनोमियल हो गया 4x y एक मोनोमियल हो गया माइनस 4x y और माइनस का 5 अपन 3x y या अप्ससवायर य या अच्शिस्वायर y सभसायरियलो तो यह भी मोनोमियल हो गया आगी आतथ 2 положonna प्रम चरवने चाईए तो कंडिशन में मारे पास में कौनसו एग्जाम्पल बनते हैं देखते हैं इस ब्रेंट्स कुछ भी दीजिया शेवर अक्स स्कॉयर माइनस प्रक्स प्लस 3 यह मारे पास में ट्रम होएं प्लस वाई और कर दो यह चार ओगे ट्रम ठीक है इसी प्रकार से एक और लेते हम शेवर अक्स क्यूब माइनस एक स्कॉयर अब अक्स क्यूब वाला ट्रम एक हो गया तो दुबारा अक्स क्यूब वाला मतले लेना अभी लाइक ट्रम हो जाएंगे वो एक एक काउंट के जाएंगे अलग अलग नहीं यह पावर अलग में कोड़ीची है यह फिर वाई ले लीजिए आप माइनस सेवल प्लस फॉर पी माइनस ट्राइट यह देखिए पांच ट्रम वाला पोलिनोमियल हो गया है तो इस प्रकार से एक्जांपल आप कोई भी दे सकते हो यह हमारे पास क्योशन दें नेक्स्ट आते हैं लाइक एंड अलाइक ट्रम्स इस ड्रेट्ष में नेक्स्ट हमारा अंता लाइक ट्रम और यह समान अरिसका उतला होता है समान लाइक पर पहसारने के लिए हैं आपको इस पांच चीज़ी द्हान में रखनी होगी आपको पताये एक जो ट्रम होता है Trum होता है वो Fat Butcher's के Product से मिलकरके बना होता है और उन्हमें आपके पास Variable भी हो सकता है उस Variable कीProf This हो सकता है कोई Coexist हो औरagenü उस Co 2015 का Sign यह तो Plus का होगा या minus का होगा तो light Trum वही होते हैं जिनमें Variable और उसकी Power Must be Same समान होनी ही चाहिए अगर वेरियबर सेम नहीं तो वो लाइक Truffre होंगी पावरल सेम नहीं तो उलाइक होंगे वेरियबर और दोनों सेम और सेम यह तो लाइक त्नव होंग है ठीक है कोपीशेंट और सांइन हो सकता है उनद्रम्प के अलग लगान भी आजाय भी आजाए यह कोई compulsory नहीं है कि यह not compulsory कि यह same ही हो यह हो सकता है may be same और may not be same ठीक है यह same हो भी सकते है और same नहीं भी हो सकते है सब्सक्राइब कर भाढा करता सो एक रूंदय होता है और garlic उते हैं यहाँ पर पास है 225679 यहां लेकर सिंद्र मोनोमिल होता है इसमें इसमें रही वंच यहांbesondere इश् giorn और चांप पावर यहाँ बन है तो मिश्की फेट बन्या ना के लिए कोपिशेंट या पर को है से वन जोसेयन्ली होगी को प्रतिक औहों टो इन तते नहीं सहे एंद की फैसी students अ 127 अलगीज़ अलग अलगा साइन भी अलग लग रहे है प्लस का यह मैनेस का थिक है लेकिन फिर भी यह तीनों लॉयक प्रेम हो गया का प्लेंर लेकिन थिर डालीज मां आए ऐसे घ्लंद है ए अगर हेसे अगे अगर या कॉपिसेंट होया और साइन शैंज हो नहीं हो उसस्यामरों कोई लोθ ilum सब्सक्राइब को माने नहीं हो आके सी कवरेडreусов कोने नहीं हो आपको रह्याँ यह लैक ट्रम है इसके लाइब कोन है इसके लाइब कोन है इसके लीड याइब टु है लेक्त वाइब अलग है यह नहीं है यह दोनों कौन से लिए वाइब इसमें variable कौन है X और Y है चाहिए Y X लिखाओ हो चाहिए X Y लिखाओ हो मैंने पर्स चेप्टर में बताया था commutative property 2 into 3 और 3 into 2 एक ही बात होती है ठीक है तो Y into X कर दो या X into Y कर दो एक ही बात है यह दोनों लायक ट्रम है इस प्रकार से आपको जुमें आज ही बताया है इनको लेंड करना है क्योंकि हम आगे पढ़ेंगे इनका एडिशन सब्ट्रेक्शन multiply तो उनमें यह जीज़े बहुत काम में आएगी आपके अधरोई आपकी चेप्टर समझ में नहीं आएगा तो आप लोग यह समझेंगे लाइक ट्रम क्या होता है पावर क्या होती है वेरियबल क्या होता है तो यह याद करेंगे थेंग्यू कि